अर उधर उत्तरदेश के मुख्यमंद्री योगिया दितेनात शहरों के नाम बदल रहे हैं तो यहीं उनके जो सहयोगी हैं मंत्री ओम प्रकाश राजभर के तेवर अब बदल रहे हैं सुहेल देव भारत समाज पार्टी के अध्यक्षों प्रकाश राजभर ने मुस्लिम नामों वाले शहरों के नाम बदलने पर यूपी पर हम्ला किया है लेकिन यूपी में ही सरकार में इसे लेकर एकमत नहीं और अब यूपी में बीजेपी के साथ सरकार बनाने में सहयोगी ओम प्रकाश राजभर ने नाम बदलने पर बीजेपी को बड़ी सला दी भारती जन्ता पार्टी कह रही है कि ये मुगलों के नाम से है तो भारती जन्ता पार्टी में उनकी राष्टी प्रवक्ता है सहनवाज हुसेन केंदरी मंत्री हैं मुक्तार अक्बास नकवी राजय मंत्री हैं मुहसिन रजा पहले इन तीनों लोगों का नाम तो बदल दे ये तीनों जो उनके साथ मुस्लिम चेहरा है इन तीनों का नाम तो बदल दे ओम प्रकाश राजभार सुहेल देव भारत समाज पार्टी के अध्यक्ष और यूपी सरकार में कैबिनेट मंत्री लेकिन कुछ दिनों से नराज है ऐसे में सरकार पर हमला बोलने का कोई मौका छोड़ने के मूड में नहीं दिखे राजभार ने बीजेबी को मुगल कालीन इमारतों के नाम बदलने के भी चुनौती थी मुसल्मानों के जीटी रोड जो बनी है वो खनवा के फिकवा दे है वो तो वो जो मुसल्मान ही बनवाया है ने शेर सासूरी ने बनवाया तो उस सड़क को कहें चलते हैं लोग उसको हटा दें पहले लाल कीला किसने बनवाया है हगरा का ताज महल एक भी तो ताज महल जैसा कोई बनवा दें राजभर इस से पहले भी योगी सरकार के खलाफ खुल कर बोलते रहे हैं और कई बार तो मामला बीजेपी अध्यक्ष तक भी पहुँच चुका है लेकिन अब नराजगी कुछ बढ़ गई लगती है क्योंकि नाम बदलने से लेकर नोटबंदी तक बीजेपी और सरकार के हर काम में मंत्री जी को खोट नज़र आने लगा है नोटबंदी से बिल्डर से लेके लोडर तक इनकी रोजी रोटी चली गई और जिसको लेकर के पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ है जब पूरा का पूरा पैसा फिर रिजेप बैंक के पास आ गया लगभग तो फिर नोटबंदी से क्या मतलब जो काले धन की बात हो रही थी तो वो काला धन गया कहा है लोग सुबा चुनाव में अब करीब 6 महीने का वक बचा है और जिस उत्तरपरदेश ने बीजेपी को सबसे ज्यादा सीटे दे कर मोधी को प्रधानमंत्री बनाया है उसी राजे में सहीयोगियों की बगावत बीजेपी के लिए मुश्किल का सबब मसकती है ब्यो रिपोर्ट जी मीडिया